नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं नेहा। लगातार जैसे आपको पता है, मैं अनंत सिंह के मामले में अपनी नज़र बनाए हुए हर छोटी से छोटी updates आप तक पहुंचाने की कोशिश करती हूं। कई बार आपको पसंद आती है तो आप लाइक करते हैं, कई बार आप नापसंद करते हैं। मेरी कोशिश ये रहती है कि हर खबर आप तक पहुंचे, छोटी से छोटी देश दुनिया की तमाम खबरें आप तक पहुंचे। तो क्या कुछ हुआ अनंत सिंह मामले में, updates आपके लिए अभी। मोकामा से बाहुबली विधायक अनंत सिंह, आपको पता है पुलिस रिमांड पर देने से कोर्ट ने इनकार कर दिया, ये भी हमने आपको बताया था। पटना पुलिस की मंगलवार को दायर अर्जी को बुधवार को सुनवाई हुई थी। बाढ़ कोर्ट के एसीजेएम कुमार माधवेंद्र ने दोनों पक्षी पक्षों की दलीलें सुनने के बाद फैसला अभी सुरक्षित रखा। अभी वो अपना कोर्ट पेपर पब्लिकली हाजिर नहीं कर रहे हैं, वो प्राइवेटली अपने पास रखे हुए। आज इस पे फिर से सुनवाई होगी आज के दिन, और हो सकता है आज इस फैसले पे एक बार फिर से पुलिस जो है उन्हें हिरासत में लेने की ये अर्जी डाले और रिक्वेस्ट करे। क्या है अनंत सिंह पे मामला? आपको बता दें, विधायक अनंत सिंह पे यूपीए एक्ट लगाया गया है, आर्म्स एक्ट लगाया गया है, विस्फोटक अधिनियम और आईपीसी की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है। इसी को लेके केस की जांच अधिकारी आईओ बाढ़ की एडिशनल एसीपी Lipi Singh ने तीन दिनों की रिमांड पर लेने के लिए कोर्ट में अर्जी दी है, यानी तीन दिन के लिए वो पुलिस हिरासत में लेना चाहती है अनंत सिंह को। बुधवार को विधायक अनंत सिंह के तरफ से उनके वकील ने कोर्ट के समक्ष अपना पक्ष रखा था। वकील मिथिलेश कुमार और रजनीश ने रिमांड का विरोध किया। उन्होंने कहा कि दिल्ली में पुलिस उनसे पूछताछ कर चुकी है, विधायक की जान को खतरा है, उन्हें पुलिस को ना सौंपा जाए। वकीलों ने विधायक के खराब स्वास्थ्य का हवाला भी दिया और कहा कि वो बीमार है। चूंकि उनकी पत्नी भी कई बार आरोप लगा चुकी है कि अनंत सिंह बीमार चल रहे हैं, उनका ठीक से इलाज नहीं हो रहा। अब ऐसे में अगर उन्हें रिमांड दी जाती है पुलिस को, तो उस दौरान अनंत सिंह के वकील को भी पूछताछ के समय मौजूद रहना होगा, ये अनुमति दी जाए। पूरी प्रक्रिया की वीडियोग्राफी हो। हमने पहले ही बताया था कि इस वीडियोग्राफी का पैसा अनंत सिंह खुद बियर करना चाहते हैं। इस दौरान एक मजिस्ट्रेट भी उस मौके पे मौजूद हो। विधायक के वकीलों की दलील सुनने के बाद कोर्ट ने अनुमंडल अभियोजन पदाधिकारी सुनील कुमार कंदवे का पक्ष सुना। कंदवे ने कोर्ट में कहा, पुलिस रिमांड में कानून का पालन होना चाहिए। पुलिस हर पहलू की जांच करने के लिए स्वतंत्र है, इस अधिकार से उसे वंचित नहीं रखा जा सकता। सामान्य वीआईपी अभियुक्त की जांच प्रक्रिया में कोई अंतर नहीं होना चाहिए, दोनों के लिए कानून समान है। बहरहाल बताया जा रहा है कि आज अदालत विधायक को रिमांड पर सौंप सकती है। आपको बता दें कि एएसपी asp Lipi Singh के नेतृत्व में पुलिस अनंत सिंह से पूछताछ करेगी, उनसे AK forty seven hand grenade मिलने के मामले में जानकारी हासिल करेगी। अब ये देखना होगा कि कब तक कोर्ट का ये फैसला आ जाता है कि उन्हें पुलिस हिरासत में भेज दिया जाए या फिर उन्हें जुडिशियल कस्टडी में ही रखा जाएगा। इंतजार हमें भी है कि हम कितना जल्दी से जल्दी आपको इसकी जानकारी दें, लेकिन इंतज़ार आपको भी करना होगा हमारे साथ साथ। जैसे ही हमारे पास खबर आती सबसे पहले सिटी पोस्ट आप तक पहुंचाएगा, लेकिन इसके लिए कि आपके पास सबसे पहले पहुंचे, हमारी इस खबर को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग हम तक हमसे जुड़े खबरों के लिए इसके लिए शेयर कीजिए और खबर आप तक सबसे पहले पहुंचे इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।
क्या आप जानते हैं कि घर बैठे आप अपनी स्वास्थ्य समस्याओं का सॉल्यूशन पा सकते हैं सौथ केयर मोबाइल ऐप के द्वारा? अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे फोन नंबर्स हैं nine four seven two nine eight double one double one, nine four seven two nine eight double two double two. South Care app, solution at your finger tips.